तो इसको टॉप से देखें तो आपको ये सर्कुलर शेप का ऐसा दिखाई पड़ेगा अब इसका डियमेटर कितना दिया है 17.5 मेटर तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा 17.5 डिवैड़ेट वाई टू ठीक है तो यहाँ पे रेडियस ऑफ द पॉन्ट इस इकोल स्टू 17.5 डिवैड़ेट वाई टू मीटर स्टिकें चलो बहुत बढ़िया अब क्या बोला आता है बच्छों सपोसेस का सेंटर को है क्याता है इसे तो यह कितना है यह आपका टू मीटर वाइड क्या है पाथ है ठीक तो बच्छों यहाँ पर आपको दो सर्कल से दिखने हुए रहे हूंगे ठीक है यह आर रेने जो चलों स्मॉल अर्टे और अगर हम आपको फुल रेडियस पूछें यह सेंटर से लेकर यह जो आपको बड़ा अंदर रासर करना देखो फिर बड़ा वाला सकल देखो तो इसका रेडियस को अगर हम क्यापिटल आर से दिखा रहे है तो कैपिटल आर की 17.5 divided by 2 और प्लस इसमें क्या करना है टू मीटर हम और अट कर दिंगे बसमें गी नहीं तो यह हो गया आपका आर प्लस टू करेक्ट कैप्टिल आर कितना हो गया हार प्लस टू हो गया अभी इसको ऐसे रहने दू चेक अभी नोने क्या बोलाए कि फाइंड दा कॉस आफ कंस से देखें तो यह जो शेडिट रीजेन यही पाथ है तो पाथ को कंस्ट्रक्ट करने में इसको बनाने में कितना खर्चा हुआ है क्या कॉस्ट लगाए यह आपको बताना है और इन्होंने बोला है कि भाई कॉस्टिंग का हिसाब क्या है रूपीज 25 पर मीटर स्कॉर यह न बताओ पूरा कॉस्ट कितना है तो भाई हमें क्या करना चाहिए इसका पाथ का एरिया निकाल लेना चाहिए और जो भी एडिया आएगा तो वन मेटर स्कॉर एरिया का खर्च कितना है 25 तो जितना भी एरिया इसको रूपी 25 से मल्टीपाइब कर देंगे तो टोटल कोस्ट आ जाएगा, अब इस path का area कैसे निकलेगा, सोचो, यह बड़े वाले circle में से हम, छोटे वाले circle का area, माईनस कर देंगे, ठीक है, तो solution में यहाँ पर क्या हो जाएगा, area of, area of path, area of path, हां भई, बताइए जोड़ा, ध्यान से, अभी अंदर वाले circle को मन दिखो, यह पूरे का area, म और ठीक है आप पूरे का एरिया माइनस इस पूरे मिसे हमें किसा आणा है पॉंड को तो पॉंड का एरिया क्या होजाएगा पाई और स्मॉल और स्कॉयर ठीक है को डाउट है पताइए अच्छा बहुत बढ़ी है अब यहां से बचों में काम करते हैं कि आपको देखे सब अब कर दो बचेए तो हमने क्या किया आपर हमने आप आई को मन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा चापिटल र स्कॉयर माइनस इस्मॉल र स्कॉयर को डाउट है अब देखो पच्छों पहले ना देखो निमेरिकल वेलू रखने से पहले हम इसको थोड़ाँ सा इजी कर कर लेते हैं तो थोड़ा सा इजी और बार के रूप यह तॉटा सा अथ इस हो जएगा यनिके के यह ब्लस ग रहने िकापिल डॉशाऌ एंटुर अग्न धेशाइन स्टु आप ध्यांदें शूरेंस अगर आप थोड़ाँ से थान देंडें चैया विए रहाई मैंडी रख और समस्त बाद में रख लेंगे टेंशन निये कोई तो पाई इन डारिकेंध था लेंगे सुदेंस कैपिटल आर कि जगा आपको क्या रखना है इसमॉल आर प्लस टू ओके तो स्मॉल आर प्लस टू हमने रखा किसी जागा अब यहां पर देखित लुका अब यहां सब लिए था प्लस ने अप लिखना है और फ्लस टू ओर माइनस में आप टॉलिक हुए को ड़ ऑ बताहिए किसी हो गये माइन सागा और हम एक चैनल हो गया ठीक है तो अब प्लस में टू तो है ही ठीक और यहां पर चाहिए दू बचके रहे हैं ओके अब दीगे यह सब आपस में मुल्टिप्लाइब ने तो अब एक काम करते हैं यहां पर आजएका आपके पास ध्यांदेंगे श्टेंस देगे पाई प्लस टू है और इंटू में भी क्या लिखा हुआ है टू ठीक है यह इंटू में टू है ठीक अब देखो यह वाला टूस से कैंसल हो गया अब दो कितना एजी हो गया कालकुलेशन तो पाई अंब लगे फ्लस तो कितना हो गया 19.5 दो हो गया 19.5 और इंटू में क्या है तू है यह जो है तो सब्सक्राइब देख लेगे इसको बाद में तो को 19.5 से मुंट्पलाई करगे गये इसको गया 19.5 225010 129 3839 39 हो जाए गई तो यानिके यहां जागा पाई इंटु 39 यानिके 39 पाई हो जाए गई तो ये एरिया आगे आपका किसका पात का 39 पाई मीटर स्क्वार मीटर स्क्वार अब ध्यां से चेकरो बच्चों क्या टोतल कास्व कासे निकालेंगे इस एरिया पो 25 यह कर देंगे ठीक है तो तो टोटल कॉस्ट भाई क्योंकि 1 meets स्क्वार का कॉस्ट कितना धा 25 तो 309 five meter स्क्वार का पास्स कितना हो जाए 39 five into 25 तो टो टोटल कॉस्ट टोतल कॉस्ट तो यह कितना हो जागा रुपीज हाँ सॉल कर लो पहले 39 को 25 से मल्टी प्लाइग कर लो ठीक है तो 39 इंटू 25 कर लेते हैं आपर 39 इंटू 25 करेक्ट 5 9 जा 45 45 15 15 15 प्लस 4 कितना हो जाएगा 19 एक बार चेक कर लिए आ रहा है हाँ 975 और भूल यह नहीं पाई भी है तो 975 इंटू पाई अब करना कुछ नहीं बच्छों पाई का यहां पर वैलू रग दीजे और पाई का वैलू कोशन में तो दिया नहीं हो है तो हम कितना रखेंगे 22 गाए 7 रख देते हैं क्या करें है ना तो चलो रख देते हैं तो जब तक भोला ना जाए तो हम 22 गया रखेंगे ठीक है 975 इंटू 22 गया 7 ओगे अब इन दोनों को मल्टिप्लाई करियो और 7 से कर दीजे डिवाइड चेक चल तो 975 इंटू 22 हाँ तो फाइब आटा है 10 बन जाएगा 274 प्लस फिफ्टीं मन तू नेंट इन प्लस ना इन टीन टू फिर से इतने आज एगा और यह कोशिश हो को दिक्कत है निए फिर भी यह यह डिवाइड लगाने की कोशिश्च रखते है चिक तो क्या है 214 50 divided by what 7 ठीके तो 3 777 रिजागे ना हो जाए 21 ठीक तिन यहां कुछ निवाचे का यहां फोर उतारेंगे अब धिहां दे पढ़ेंगे तो 717 होता है तो हम रिवर्स ओर में टेबल बढ़ेंगे 70 रहां जाएगा जीरो फोर माइनस जीरो फोर और यहां पर फाइफ हमने उतार लिया फिर क्या जाएगा सब्सक्राइब तो 766 में आपका क्रूटी टूटी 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 फाइब माइनस तू थ्री आगया फिर यहां से हमने जी दो उतार लिया कितना जैगा अ कि अ यह यहां जाएगा आपका यहां आपका किन फोर जा फोर जा टोन्टी एट ओके यहां बढ़ेंगे प्राइंट के हैं से जीरो और सेवन सेवन जा फॉर्टी टू सेंट फाइव रहे तो देखो आपका जो आनसर आ रहे है वह रूपीज रूपीज कितना रहा है 3064.28 बस इतना है टू डिजट तक इनफ है ओगे ठीक है यहां पे लास्मा फाइव आप इंगोर करो इतना रूपीज अब बच्चे बोलेंगे साथ पीछे तो एंसे आठ इंसे एंसे इंसेड़ में आसर यह चोड़ देगा थीज़ें तो यह वाला आंसर क्यूंत वाला यह वाला आंसर इस लिए रहा है यहां तक जब आप पहुंचे थे 975 into pi ना तो pi का value उन लोग ने 3.14 लिया है, बोला नहीं है question में पर ले लिया है, अब उसमें हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो 3.14 आप करके करोगे अगर, तो total cost कितना हैगा, 975 into pi, pi का value 3.14 रखें, इसको वच्छों आप solve कर लीचे, तो कितना आ जाएगा, 3061.50, आ आप कर लीजेगा, इतना ही आएगा, ओके, तो इसको note कर लीचे,